हाई गाई इस वीडियो इस वीडियो रांडम और आई विल रिकॉर्ड द वोइस ओर इंगलिश वेकर्ड बहुत इसी है आप लोग समझ पाओगे कि इसमें कया कया बनाया गया इसमें बताऊंगी कि आप लोग कॉन्फिटर्स और चली पोटेटोज कैसे बना तो इसके लिए आप को इंग्रीन्स चाहिए वो हैं, बारिक कतेवे प्याज और श्रेम lassamir चाहिए आपको कॉन ऐसन साथ के लिए जो यह हैं और लंबे प्याज और और आप श्रेमिल के लिए चिली प्तेटो उस चाहिए व एकदम बारिक कटीवी लशन में, अब तshe चिली सॉस है, चिंक्स से, डाक सोया सॉस आप किसी भी ब्रांड का यूज़ कर सकते हैं, इस वेनिगर, देन, इस ग्रीन चिली सॉस, फिर आप ले सकते हैं सेजवान सॉस, फिर आपको धीरे फ्लेम पे ओईल को गरम करना है, यह हैं कॉन्फिटर्स जो अल्रडी मारिनेटेड और मारिनेट कैसे करते हैं, आपको कॉन्फिटर्स और पोटेटोस को काटकर वाश करके, उसके ऊपर, ओके तुम आपको बाद में बता दी हूँ, पहले में आपको बता देती हूँ कि यह कैसे करना है, आपको थोड़ा सा ओईल लेना है, और उसमें शिमला मिर्च, लसन का पेस्ट, प्यास, बारे कटेवे प्यास, और एकदम धीले आज में लोगो इस सब को पकाना है, आपको साथ में, इन सब को हिलाते रहें, और जो चिली है, जो गीन चिली आपने काती हैं, वो अकॉर्डिन टेस्ट आप आड़ कर सकते हैं, और इसको जब तक यह पकर रहा है मैं आप लोगो बता देती हूं कि आप उसको मैरिनेट कैसे करेंगे, आपको मैरिनेट करना है, अगर वो गीला है तो इस पर कॉन फ्लोर और मेंदा डाल के मैरिनेट गर आपको रखना है, अराउंड वान आर के लिए रख दो और यह फिर अप तो फ्रिज में भी स्टोर कर आप एक लिए केचुप जो की है चिली वाला तो आप चिलीकेचप अगर अपर ँचिली खाते है तो आप यह फिली केचप झाल को यह फिली काथे तो हमने चिली सॉस आट किया, इस्पेशली आप डालेंगे थोड़ी सी शुगर कि वो एक्दम निटा और घटा सा टेस्ट जब तक पक रहा है इसको थोई देर पकने दें फिर थोड़ा सा ग्यास आप तेज कर दें कि यह जल्दी से पक जाए फिर आप आड करें टमाटो सॉस नॉर्मल जो केचप होता है वो आप इसमें आड कर सकते हैं फिर आप इसको हिलाएं और पकाते रहें और जब तक कि यह हो रहा है तब तक आप जो कौन आपने मैलिंट अल्रेडी करके रखे हैं आप उसको फ्राइ कर सकते हैं ओईल में जब तक यह फ्राइ हो रहा है इसको फ्राइ होने दे और उसको हिलाते रहें जो पेस्ट अल्रेडी हम साइड में प्रिपेर कर रहे हैं तो आप उसको हिलाते रहें और उसके बाद में कौन को भी चेक करते रहें कि वो फ्राइ हो रहा है कि नहीं धंक से और इसको इस चीज के ल आपकी ग्रेवी लाएं आप दोड़ी दिरों और उसे धीरे फ्लेम पे और उसके बाद में जो आपके कौन है वो आप इसमें आड कर लें अधनी आप स्वाला पॉरजें इतना ही इसको अचल अचे वरना एक रिंस नहीं देगा और इतना होगा तो ईक्रिस्पी नहीं देगा जिब यह जाओगे किंगे थी एक में को यह होजाए दिन आप इसको हिलाओ और झाल रडविसी ज्लेडीु मिन म्क्स हो गया है और उसके बाद में आप इसके अंदर एक इसमें रड़ कलर आड़ कर सतय ओी तो अगर आपकी चाहे तो आपको रेड कलर आपकर सकते हो और इस अप्टु यू कि आपको आपको आपकरना है कि नहीं सु हाँ अब जब हो गया तो रेड कलर आपकरें और तोड़ा सा केच्प और आपकर दें रेड सॉस तहने से लाएं और फिर जो मेरे आपको बताया रेड कलर आपको भी आड कर दी कि एकी रेड कलर देदे पकिस जब नॉमली खाते हैं तो यह रेड कलर को होता है या इस प्रिपेर्ड तो आपने कुछ मिनट के इंद इसको प्रिपेर कर लिया और फिर जो फाइनल लुक है इसका वो है यह और या नेक्स जो रेसिपी है वो है यह है मेरी भुआ तो वो बना दी है जो नेक्स रेसिपी मैंने आपको बताई चिली पटेटोस के लिए उसके लिए आपको वही करना है तोड़ा सा ओई लेकर उसको धी राज पे पकाएं गरम करें और उसके बाद में लसन का पेस्ट जादा क्योंकि चिली पटेटोस के अंजर थोड़ा सा जादा यूनो टेस्ट रहता है तो लसन का पेस्ट बारिक कर टीवी हरी मिर्ची जो अलड़ी हमने काट के रखी है उसके आद में लंबे प्याज और लंबे शिम्ला मिर्च और गाई अब मारिनेट करके अगर इसे आ आपको इसके अंदर भी सारे सॉसे आपको आड करने है इसके अंदर आप आड करेंगे वेनेगर उसके बाद मैं आड के आपने रेच चिली सॉस आप अपने टेस्ट के कॉर्डिंग डाल सकते हो कि आप कितना जादा स्पाइजी खाना चाहते हो इसके आड में आप आड करोगे सोया सॉस इस ब्लाक इं कलर और हमने एक काप यूज किया इसमें से सोया सॉस उसके बाद आपको इसके अंदर डालना है इस इस सेजवान सॉस उसके बाद मैं आप इसको इसमें आप अपने अकॉर्डिंगी नमक काली मिर्च डाल दें जितना भी आपको डालना है आस पर यूर टेस्ट इसके बाद मैं दालें ग्रीन चिली सोस नेख्स्ट जो आप आड करेंगे वू है इसको पहले हीलाले इंगेरें को अगर्ड याप टाहे ता नॉर्मल केचप जो हम टॉमाटो सॉस खाते हैं उसके बाद में इसको हिलाएं और इसको धीरी आज पर बखने दे और तब तक जो आपने पोटेटोस मारिनेट करके जो फ्रिज में रखे हैं उसमें आप इसमें आड कर दीजे थोड़ा सा और सोया सॉस थोड़ा सा ज्यादा कलर देने के लाप सोया सॉस और कर सकते हैं और जो अपने मारिनेट करके अगर आप फ्रिज में रखकर फिर फ्राय करोगे तो वह जादा बेटर है तो आप आलू कॉलिटी फ्राई हमने फ्राय करा यह आप देख सकते हैं कि आप एक पर यह चीज पकाएं और साथ में आप अजो और पोटेटो को फ्राय कर सकते हैं अगर आप फ्राय अं-बस्पार करेंगे तो वह जादा प्रिस्पीनेस और फ्लेवर देगा अगर वसे फ्राय करके रखते हम इतना अचा Catal नहीं रिगा जितना अप पाशी अगर आप प्रतें आप उर जादा कर आइड कर सक जैसे आपके potatoes fry हो रहे हैं तब तक और ही आपका side में दीरे आज पर पकता रहेगा उसकी बाद में अगर आप on the spot ही पटेटो को fry करके आड करोगी तो वो जादा बेटर टेस्ट देगा तो मैं यही सज़ेस करूँगी कि आप on the spot ही उसे fry करें उसको fry करके रखे नहीं और अब जो नहीं पटेटो से सारे आड करकर इसे सारे आड हो गया है उसके बाद में उसके बाद में उसके बचा करें जाणा की आपके बटाते हैं यह सारे पोटेटो अए होने के बाद आप इसको निक्स करेंगे और आप देंगे तो अगर सारी सॉसेज और सब बलाइब करें जो घर किहांगे तो जो अपनाव कलर है वह को ब्रावmor जान अगर म जाता है मार्किट मोदै तो फूट कलर आड करते हैं जो ठाक होते हैं तो देख करें और फिर मिक्स करने के बाद आप नमक काली मेर्ट सब अपने टेस्ट अकॉर्डिंग आप आद कर सकते हैं अब आपको कलर देखी रहा है कि कलिर क्या है और की कि मार्कत ज़ीस लगेगा गर आपसे ऐसे किसी को सब्सक्रव करोगी तो आप एसे ही लगे गा कि यह भाँ है तो मैं आपको जूम करके भी दिखा रही हूं कि इस टाइप का और किस कलर का दिख रहा है इसे थोड़ी देर पकने दे आप इसके अंदर एद एंड आप आड करोगे वन या वन एंड हाफ टेबल स्पून हनी वह एक खटा मीटा सा टेस्ट देगा अप उसके लिए शुगर हएं है exists voucher देगा है और अभी तो अभी तो अब भी हारी सा इसे मिक्स करें हैं और रही तो ऑर भी हैं या उसे तो सिर्फ गंत और सचोड़े और जैसे ही उसके में काथी में सिर मिर्ची और नमम डाल व्या और ऊपर सब से और जो अभी मेरी बहाणने आपकीं आपकी तो जब तक थोड़ा मिक्स करकी आप उसे पकने दें और चोड़ा दे रखें तो जैसी ही पूरा पक जाएगा ढंग से तो अब मेरी भूहन इसे प्रेट में सर्फ कर दिया जो फाइनल लोक है इसका वो है यह और यह बहुत लग रहा था और अगर आप इस recipe को ट्राइब करें तो जरूर एक comment section में लेखें कि आपको कैसा लगा और यह recipe आपके काम आई की नहीं thank you so much bye take care and I'll see you soon bye